Hello everyone, so thumbnail देखकर आप समझ गए होंगे कि ये video है आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि कब होगा स्नोफॉल नेक्स्ट shimla में, जो कि प्रोबेबिलिटी है कि लास्ट स्नोफॉल होने वाला है इस सीज़न का। जी हाँ, नेक्स्ट स्नोफॉल होगा नाइन्थ ऑफ फरवरी को। नाइन्थ ऑफ फरवरी को, जो कि स्टार्ट होगा अर्ली मॉर्निंग से और जो कंटिन्यू रहने वाला है पूरे दिन के लिए। तो ये है वेदर फोरकास्ट जो आपकी साइड में आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। नाइन्थ ऑफ फरवरी 2022 को स्नोफॉल, जो विंड है वो लाइट रहने वाली है सिक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और ह्यूमिडिटी जो है वो बहुत हाई है 88%। यूवी इंडेक्स भी लो है, बट अच्छा है कि अगर आप यूज़ करें सनस्क्रीन तो दैट विल बी बेटर। और जी हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चांसेस ऑफ प्रेसिपिटेशन, यानी कि जो बर्फ़ पड़ने के चांसेस है वो 90% है और ये बहुत हाई प्रोबेबिलिटी मानी जाती है। अगर 70% से ऊपर प्रेसिपिटेशन के चांसेस होते हैं तो स्नोफॉल होता है, और यहाँ स्नोफॉल के चांसेस 90% हैं। तो रेस्ट एश्योर्ड कि आपको स्नोफॉल मिलने ही वाला है। सनराइज़ और सनसेट का टाइम है सेवन एट ए एम पर सनराइज़ है और सिक्स ओ क्लॉक पर सनसेट है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सेवन ए एम से स्नोफॉल स्टार्ट है। सेवन ए एम नहीं, माफ़ कीजिएगा, ये पहले से ही स्टार्ट है, बट जो वेदर रिपोर्ट है वो सेवन, सेवन ए एम से शो हो रही है। बट आप इंजॉय करना चाहते हैं स्नोफॉल तो पूरे दिन आप स्नो एंजॉय कर सकते हैं, बिकॉज करंटली अगर आप देखें तो ऑलरेडी पूरे shimla में स्नो ही स्नो है और सब ऐसा लगता है कि एक बर्फीली सफ़ेद चादर से shimla ढक गया है। साथ ही साथ अगर आपको स्नोफॉल भी देखने के लिए मिलेगा तो वो कहते हैं सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो आप ट्रिप अपनी प्लान कर सकते हैं ninth of February. So better है कि आप एक दिन पहले जाएं ताकि आप रात से ही स्नोफॉल को एंजॉय कर सकें। अगर आप shimla की तरफ जा रहे हैं तो दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिए कि जो रोड है वो बहुत ज़्यादा स्लिपरी है और ब्लैक आइस तकरीबन छः किलोमीटर पहले और इवन सोलन तक भी और शोगी वाले एरिया, सभी एरिया में रोड्स पर जमी हुई है। तो अगर आप ड्राइव कर रहे हैं तो केयरफुली ड्राइव करें। और बाकी सबसे बेस्ट है अगर आप अपनी जर्नी करते हैं टॉय ट्रेन से तो वो आप एक ब्यूटीफुल मजेस्टिक आप व्यू भी देखते हुए जाएंगे, साथ ही साथ आपकी जर्नी जो है वो सेफ भी होने वाली है। So wishing you a very happy stay, a very happy snowfall enjoying in Shimla on ninth of Feb. So stay tuned for such kind of more update. Thank you.